हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबों का आपके अपने चैनल Currentpur पर, जिस पर कि आपको डेली कर्रेंट अफेयर्स की वीडियो दी जाती है। तो आज है 11 फरवरी 2023। तो आज 11 फरवरी 2023 के कर्रेंट अफेयर्स को हम लोग देखेंगे और वीडियो के एंड में 10 फरवरी 2023 के कर्रेंट अफेयर्स का हम लोग रिवीजन करेंगे, जो कि आपको आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आप लोगों का प्यार और आप लोगों का सहयोग ही हमें मोटिवेट करता है आप लोगों के लिए और भी ज़्यादा मेहनत करने के लिए। तो ज़रूर चैनल को शेयर ज़रूर करें। और चलिए देखते हैं आज का कर्रेंट अफेयर्स। और यहाँ आपको सभी एग्जाम के लिए कर्रेंट अफेयर्स का संपूर्ण रिवीजन भी मिलता है। तो चलिए देखते हैं आज का कर्रेंट अफेयर्स। क्वेश्चन है पहला कि यूरेनियम 233 का उपयोग करने वाला दुनिया का पहला थोरियम आधारित परमाणु संयंत्र भवानी कहाँ स्थापित किया जा रहा है? आंसर है ऑप्शन बी, कलपक्कम, तमिलनाडु में। यूरेनियम 233 का उपयोग करने वाला दुनिया का पहला थोरियम आधारित परमाणु संयंत्र भवानी तमिलनाडु के कलपक्कम में स्थापित किया जा रहा है। यह पूरी तरह से स्वदेशी और अपनी तरह का पहला संयंत्र होगा। थोरियम संयंत्र कामिनी कलपक्कम में पहले से मौजूद है। ताजे आंकड़े के अनुसार देश में कितने परमाणु ऊर्जा रिएक्टर कार्यरत हैं? आंसर है ऑप्शन बी, 22। भारतीय गुणवत्ता परिषद के अंतर्गत भारत की मान्यता प्रणाली को हाल के global quality infrastructure index GQII 2021 में दुनिया में कौन सा रैंक हासिल हुआ है? आंसर है ऑप्शन ए, पांचवां। भारतीय गुणवत्ता परिषद के अंतर्गत भारत की मान्यता प्रणाली को दुनिया में पांचवां स्थान प्रदान किया गया है। वैश्विक गुणवत्ता अवसंरचना सूचकांक गुणवत्ता के बुनियादी ढांचे के आधार पर दुनिया भर में एक सौ चौरासी अर्थव्यवस्थाओं की रैंकिंग तैयार करता है। मान्यता परीक्षण, प्रमाणन और निरीक्षण करने वाले अनुरूपता मूल्यांकन निकायों की क्षमता और विश्वसनीयता स्थापित करने में मदद करती है। भारतीय गुणवत्ता परिषद के अध्यक्ष जक्षय शाह हैं। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 10 फरवरी 2023 को कहां उत्तर प्रदेश वैश्विक निवेशक शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किया?
आंसर है इसका ऑप्शन सी, लखनऊ में। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 10 फरवरी 2023 को लखनऊ में उत्तर प्रदेश वैश्विक निवेशक शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किया। कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री ने ग्लोबल ट्रेड शो का भी उद्घाटन किया और इन्वेस्ट यूपी 2.0 लॉन्च किया। निम्न में से किस प्रक्षेपण यान से 10 फरवरी 2023 को तीन उपग्रहों को E O S zero seven, Janus first और आज़ादी सैट टू को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया है? आंसर है option D, S S L V D two से। S S L V D two यान ने E O S zero seven, Janus first और आज़ादी सैट टू उपग्रहों को सफलतापूर्वक कक्षा में स्थापित किया, जिसे श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के जी ट्वेंटी एम्पावर समूह की इंसेप्शन मीटिंग कहां आयोजित किया जा रहा है? आंसर है ऑप्शन बी, आगरा में। जी ट्वेंटी एम्पावर दो हज़ार तेईस का उद्देश्य महिलाओं के नेतृत्व वाली उद्यमिता की ओर तेजी से बदलाव और कार्यबल में महिलाओं को अधिक से अधिक शामिल करने के लिए चुनौतियों को अवसरों में बदलना है। और थीम क्या है? तो महिलाओं को सभी क्षेत्रों में नेतृत्व करने के लिए सशक्त बनाना, डिजिटल स्किलिंग और फ्यूचर स्किल्स की भूमिका है। तीसरे खेलो इंडिया विंटर गेम्स कहाँ आयोजित किया गया? आंसर है ऑप्शन सी, गुलमर्ग, जम्मू कश्मीर में। तीसरे Khelo India winter games Jammu Kashmir के बारामूला जिले के गुलमर्ग में आयोजित किया गया, जिसका उद्घाटन केंद्रीय युवा कार्य और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने किया। पाँच दिन चलने वाले इस खेलों में देश भर के 1500 से अधिक खिलाड़ी नौ विभिन्न खेलों में भाग ले रहे हैं। मलयालम सिनेमा की किस एक्ट्रेस की 120वीं जयंती पर गूगल ने डूडल के माध्यम से श्रद्धांजलि दी है? आंसर है ऑप्शन सी, पी के रोजी को। गूगल ने डूडल बनाकर मलयालम सिनेमा की पहली महिला एक्ट्रेस पी के रोजी को उनकी 120वीं जयंती के अवसर पर श्रद्धांजलि दी। पी के रोजी का जन्म 10 फरवरी 1903 को हुआ था। वह मलयालम सिनेमा की पहली अभिनेत्री थी। उन्होंने जेसी डेनियल के निर्देशन में बनी Vigatha Kumaran the last child के में अभिनय किया था। भारत में पहली बार किस राज्य या संघ राज्य में लिथियम के भंडार मिले हैं?
आंसर है ऑप्शन ए, जम्मू और कश्मीर में। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने पहली बार जम्मू कश्मीर के रियासी जिले के सलाल हैमाना क्षेत्र में 5.9 मिलियन टन के लिथियम अनुमानित संसाधन का पता लगाया है। निम्नलिखित में से कौन सा देश हाल ही में बिजली संकट के कारण राष्ट्रीय आपदा की घोषणा की है? आंसर है ऑप्शन सी, दक्षिण अफ्रीका ने। दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा ने स्टेट ऑफ द नेशन संबोधन के दौरान देश में बिजली संकट के कारण राष्ट्रीय आपदा की घोषणा की है। अपने संबोधन में रामफोसा ने कहा कि देश इस समय कई संकटों का सामना कर रहा है, जिसमें बिजली, बेरोजगारी, अपराध और हिंसा में बढ़ोतरी जैसे मुद्दे शामिल हैं। पुस्तक India in search of glory के लेखक कौन हैं? आंसर है ऑप्शन बी, अशोक के लाहिरी। तो चलिए अब 10 फरवरी 2023 के करंट अफेयर्स का हम लोग रिवीजन कर लेते हैं। किसने नई दिल्ली में मिशन अंत्योदय सर्वेक्षण 2022-23 लॉन्च किया? तो ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने। राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू 9 फरवरी 2023 को कहा महिलाएं मूल्यनिष्ठ समाज की नींव की विषय वस्तु पर एक राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया? तो ये हरियाणा में। विदेश मंत्रालय की एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में कितने लोगों ने अपनी भारतीय नागरिकता छोड़ी? तो 2,25,620 लोगों ने। मध्य प्रदेश के डिंडोरी गांव की 27 वर्षीय किस आदिवासी महिला को मोटे अनाज की ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो ये है लहरी बाई को। जी ट्वेंटी शेरपा ट्रैक के तहत पर्यावरण और जलवायु स्थिरता कार्य समूह की पहली बैठक कहां आयोजित किया गया? तो बेंगलुरु में। आईसीसी टी ट्वेंटी महिला विश्व कप 10 फरवरी से कहां शुरू हो रहा है? तो दक्षिण अफ्रीका में। FIH Paris Olympic hockey tournament 2024 किस देश की मेजबानी में खेला जाएगा? तो फ्रांस की मेजबानी में। भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्तरां यानी कि ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट कहाँ खोला गया? तो गुलमर्ग, जम्मू कश्मीर में। चर्चित उपन्यास विक्ट्री सिटी के लेखक कौन है? तो सलमान रश्दी। क्वाड के किस देश ने साइबर आदतों को बढ़ावा देने के लिए क्वाड साइबर चैलेंज लॉन्च किया है? तो अमेरिका ने। रिजर्व बैंक के रेपो रेट में जीरो दशमलव दो पाँच फीसदी की बढ़ोतरी के साथ रेपो दर कितना प्रतिशत हुआ? तो 6.5%। तो ये थे आज के करंट अफेयर्स। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। और हाँ, अगर जो चैनल पर नए हैं, अगर उन्हें लगता है कि जनवरी का करंट अफेयर्स आप लोगों ने मिस कर दिया तो कोई बात नहीं, मैं दो तीन दिनों के बाद पूरी जनवरी की फुल लेंथ जो करंट अफेयर्स है एग्जाम के व्यू से, उसकी एक वीडियो मैं आप लोगों के लिए ज़रूर लेकर आऊँगी। तो बाय बाय और धन्यवाद।